तो hello everyone, welcome back to the channel Web4Click. और आज हम बात करने वाले हैं Animation और Rigging के बारे में। वैसे तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जब भी हम कोई कैरेक्टर बनाते हैं तो उसको एनिमेट करने के लिए सबसे पहले हमें उसमें बोन ऐड करनी होती है, यानी उसका कंकाल बनाना होता है, और उसी कंकाल की मदद से हम उसको एनिमेट कर सकते हैं और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Rigging. जितनी अच्छी तरीके से आप किसी भी कैरेक्टर की Rigging कर सकते हैं, उतनी ही अच्छी तरीके से आप कैरेक्टर को एनिमेट कर सकते हैं। बेसिक लेवल पर Rigging सीखना चाहते हैं तो उसके लिए एपिसोड नंबर 31, 32, 33 और 34 को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपका Rigging का जो बेसिक है वो आपका अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप बनी बनाई Animation और बनी बनाई Rigging को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने आपको एपिसोड नंबर 36 बनाया, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे लोगों को Rigging में प्रॉब्लम आ रही है और Animation भी उस लेवल की वो नहीं कर पा रहे हैं जिस लेवल की वो चाहते हैं। तो आज से ये वीडियो उसी सॉल्यूशन के लिए है और हम Rigging को और भी आसान यहाँ पे करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ब्लेंडर ने Rigging को आसान करने के लिए हमें एक एड ऑन दे रखा है जिसका नाम है रिगिफाई। स्टार्टिंग में जब आप ब्लेंडर में आएंगे और यहाँ पे शिफ्ट ए बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपको जो एक आर्मेचर का एक ऑप्शन मिलेगा और ये जो आर्मेचर का ऑप्शन है यही हमारा Rigging के लिए इस्तेमाल होता है। स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन चलिए सबसे पहले हम Rigify addon को यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। सिंपली आपको जाना है एडिट में, एडिट के बाद उसमें जाना पड़ेगा आपको प्रेफरेंसेस में, जो सबसे लास्ट ऑप्शन है, और यहाँ पे आपको जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे एड ऑन्स पे, यहाँ पे आपको सर्च करना है रिगिफाई। जैसे ही आप यहाँ पे रिगिफाई को सर्च करेंगे यहाँ पे आपको ये रिगिफाई का एड ऑन मिल जाएगा। कुछ भी चीज आपको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, ये ऑलरेडी हमारे ब्लेंडर में मौजूद होता है। हमको सिंपली इस पे जाके टिक करना होता है। इसको जैसे ही मैं यहाँ पे टिक करूंगा और सेव प्रेफरेंसेस पे मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको बंद कर देता हूँ। अब मैं अगर शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे जो मेरे आर्मेचर है इसमें काफी सारे ऑप्शन मेरे पास आ चुके हैं। एक्स्ट्रा चीज मैं यहाँ से हटा देता हूँ। सबसे पहले जो हमारे पास में ह्यूमन मेटा रिग है ये एडवांस लेवल के कैरेक्टर के लिए इस्तेमाल होती है और जहां भी हमें एडवांस लेवल पे कैरेक्टर के फेस को एनिमेट करना होता है, उसकी आंख को, उसकी नाक को, तब हम इसमें ह्यूमन मेटा रिग का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हमें सबसे नीचे की तरफ बेसिक एक ऑप्शन दे रखा है, इसमें हमारे पास में दो बेसिक रिग हैं, ये भी कैरेक्टर की ही रिग है, लेकिन जब आप इस पे क्लिक करके चेक करेंगे तो ये बिल्कुल बेसिक सिंपल कैरेक्टर के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। जितने भी हमारे एमजीओ टाइप के या फिर सिंपल कैरेक्टर होते हैं जिसमें हमें उसकी आंख नाक को एनिमेट नहीं करना होता है, केवल शेप की ही मदद से हमें कैरेक्टर के जो लिपसिंग है वो करानी होती है, तब हम इसका इस्तेमाल वहां पे कर सकते हैं। कैसे करते हैं इसको हम आगे वीडियो में देखेंगे।
इसके अलावा आपको दूसरी एक और रिग मिलेगी, ये हमारे जानवरों के लिए इस्तेमाल होती है। जहाँ पे भी आपको चार पैरों वाले जानवर हैं उसमें अगर ये कोई भी आपको अगर बोन ऐड करनी है तब ये जो रिग है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी केवल सिंपल लेवल पे इस्तेमाल होती है, एडवांस के लिए हमारे पास में दूसरे ऑप्शन दे रखे हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे एनिमल्स की भी बहुत सारी रिग मिल जाएंगी। ये सारी की सारी एनिमल्स रिग हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग जानवरों के हिसाब से पांच अलग-अलग तरह की रिग हमें यहाँ पे दे रखी हैं, जिनको हम किसी भी तरह के जानवरों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अपना बेसिक से स्टार्ट करते हैं और बेसिक ह्यूमन मेटा रिग को हम यहाँ पे अप्लाई करके देखें किस तरीके से इससे हम कैरेक्टर में Animation करते हैं। और अगर आपको एडवांस लेवल पे कैरेक्टर को रिग करना है तो हमारे पास में ह्यूमन मेटा रिग यहाँ पे दिया गया है। इसमें आपको फेस का, उंगलियों का और यहाँ पे पैरों का भी यहाँ पे रिग मिल जाएगा। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं और मैं यहाँ पे कोई सिंपल कैरेक्टर लेके आता हूँ और इनको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दूसरी फाइल में बहुत सारे कैरेक्टर यहाँ पे रखे हुए हैं। इसी तरीके से आप जब भी कैरेक्टर बनाते हैं तो अपना कैरेक्टर का एक कलेक्शन बना सकते हैं और कॉपी करके पेस्ट करके आप यहाँ पे उनको रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो कैरेक्टर है इसको मैं यहाँ पे उठा लूंगा। सिंपली मुझे यहाँ पे सेलेक्ट करना है, इसको कंट्रोल सी बटन दबाना है। अपना जो मेन वाला जो जहाँ पे हम काम कर रहे हों वहां पे जाना है और इसको कंट्रोल वी से पेस्ट कर देना है। कंट्रोल वी से जब आप इसको पेस्ट करेंगे तो वो अपनी ही जगह पे वहां पे आएगा जहां पे वो उसमें फाइल में मौजूद था। फिलहाल एक्स्ट्रा चीजों को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। सबसे पहले मैं इसको सेंटर में ले चलता हूँ, तो इसको मैं सेलेक्ट करूंगा, शिफ्ट एस बटन दबाऊंगा और यहाँ पे सेलेक्ट और कर्सर कर दूंगा तो मेरा कैरेक्टर ये बिल्कुल बीचों बीच पहुंच जाएगा। डॉट का बटन दबा के, नम पैड का जो डॉट है उसका बटन दबा के मैं इसको फोकस में ले सकता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जो इसमें रिग ऐड की हुई है ये मेरी पुरानी रिग है, हटा देता हूँ इस रिग को। इसको मैं पूरे को सेलेक्ट करूंगा, ऑल्ट पी बटन दबाऊंगा, क्लियर एंड कीप ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करूंगा, मेरी जो रिग है वो यहाँ से अलग हो जाएगी। इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। शिफ्ट ए बटन दबाऊंगा, यहाँ पे मुझे जाना है बेसिक में और यहाँ पे मैं बेसिक ह्यूमन मेटा रिग पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। इसको मैं एस दबा के थोड़ा सा स्केल कर देता हूँ कैरेक्टर के लेवल का, और सबसे पहले मैं इसको फ्रंट पे लेके आऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं object data property, object data property पे जाना है, इसके बाद व्यू डिस्प्ले पे जाना है, यहाँ पे इन फ्रंट पे क्लिक करना है। ये सारी चीजें आपको पहले से पता होंगी अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो यहाँ पे फॉलो की है तो। अब हमें ये जो रिग है इसको अपने कैरेक्टर के हिसाब से इसमें सेट करना है। वन दबाऊंगा मैं ताकि मैं इसके फ्रंट व्यू को देख सकूं। तो रिग को हमने कैरेक्टर के लेवल पे स्केल कर लिया है। अब हम इसके एडिट मोड में चलते हैं। एडिट मोड में जाने के बाद में सबसे पहला आपको काम करना है कि अपना जो रिग है उसको उस लेवल पे लेके आना है जिस लेवल पे हमारा कैरेक्टर है। इसमें मैं ये वाला पोर्शन सेलेक्ट करूंगा, इसमें एरो को यहाँ पे ऑन करके इसको हल्का सा नीचे की तरफ करूंगा ताकि ये मेरा सेट हो सके। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके जो लेग हैं वो मेरे यहाँ पे थोड़े से छोटे पड़ रहे हैं, तो इन लेग्स को मैं थोड़ा सा यहाँ पे नीचे की तरफ यहाँ पे इस तरीके से बढ़ा दूंगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे ये दोनों की दोनों बाजू हैं ये यहाँ पे सेट करनी है। तो इसमें अगर मैं इस वाली बाजू को यहाँ पे सेट करने की कोशिश करूंगा तो आप देख सकते हैं ये वाली बाजू मुझे अलग से यहाँ पे सेट करनी पड़ेगी। लेकिन मैं चाहता हूँ कि जैसे जैसे मैं इसको सेट करूँ ये दूसरी बाजू भी मेरी ऑटोमेटिकली इसमें सेट हो जाए। तो इसके लिए मुझे यहाँ टॉप पे एक ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स का एक ऑप्शन मेरे को दिया हुआ है और इस पे अगर मैं यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे दे रखा है एक्सिस मिरर। तो ये हमारा Rigging के लिए स्पेशली बनाया गया है। अगर आप कोई दूसरा वर्जन इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये ऑप्शन आपको हर एक में मिलेगा। हो सकता है इसका आइकन थोड़ा बहुत चेंज हो जाए, आप इसको यहाँ पे सर्च कर सकते हैं कि कौन सा आइकन आपका ये इस टाइप का काम करेगा। यहाँ सिंपली इस जो एक्स है इस पे आपको टिक करना है और जो भी चीज मैं एक साइड करूंगा वो ऑटोमेटिकली मेरी दूसरी साइड अपने आप इसमें होने लगेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले मैं यहाँ पे इसकी जो बाजू है इसको यहाँ पे सेट कर देता हूँ। इसको सिंपली आपको यहाँ पे इसके पॉइंट को क्लिक करना है और इस तरीके से आप इसको ऊपर ले जाना है। इस तरीके से आप इसको क्लिक करेंगे और उसी डायरेक्शन में इसको इस तरीके से ऊपर ले जाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से मेरी जो बाजू है वो थोड़ी सी यहाँ पे सेट हो चुकी है। इस पूरे को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके हल्का सा यहाँ पे नीचे की तरफ कर दूंगा ताकि ये मेरा बाजू पे एकदम सेट हो जाए। यहाँ से मैं इस वाले को पूरे को यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और हल्का सा इसका बाजू यहाँ पे रखूंगा और ये वाला जो पोर्शन है इसको मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा और इसको हल्का सा और बढ़ा देता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटा है। फिर से मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके इस तरीके से ये दोनों बाजू मेरी यहाँ पे सेट हो चुकी है। अगर वन दबा के आप चेक कर लीजिए, अगर आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे लगता है तो फिर से आप इसको सेलेक्ट करिए और इसको हल्का सा नीचे इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं। एक बार जब आपका फ्रंट से आपका सेट हो जाए तो थ्री बटन दबाएंगे, यानी साइड से आप देखेंगे तो साइड में आप देख सकते हैं इसकी जो गर्दन है वो बिल्कुल परफेक्टली मेरी यहाँ पे सेट हो चुकी है। और सबसे लास्ट में आपको सेवन बटन दबाना है और ऊपर से चेक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बाजू हल्की सी ये मेरी पीछे की साइड में जा रही है, तो इनको थोड़ा सा मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और आगे कर लूंगा इसको। इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करूंगा और इसको हल्का सा इस तरीके से आगे बढ़ा दूं। Rigging करते समय आपको हमेशा एक चीज का विशेष ध्यान देना है कि यहाँ पे जो बाजू है इसमें हल्का सा ये जो बैंड है ये हमारा होना चाहिए। अगर आप इस बैंड को यहाँ पे इधर की साइड में कर देंगे तो ये फिर इसकी बाजू पीछे की तरफ में यहाँ पे मुड़ने लगेगी। तो ये हमारा ब्लेंडर को बताता है कि हमारी जो बाजू है वो किधर की साइड इसमें मुड़नी है। थोड़ा सा पैर में अगर आपको और यहाँ पे लग रहा है तो इसको हम यहाँ को यहाँ पे एडजस्ट कर देते हैं। तो पहले मैं इसको नीचे यहाँ से सेलेक्ट करूंगा और फिर शिफ्ट का बटन दबा के इस तरीके से इसको सेलेक्ट करके और वन दबा के इसके फ्रंट में आऊंगा और इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके अब ये परफेक्टली मेरी जो बोन है वो यहाँ पे अच्छी तरीके से रिग के लिए तैयार हो चुकी है अपने कैरेक्टर में। बस आपको ये सिंपल सा स्टेप करना है और ये हमारी Rigging यहाँ पे हो चुकी है। अब हमें इसके बनाने हैं कंट्रोलर, जिसकी मदद से हम इसमें Animation कर सकते हैं। तो कंट्रोलर के लिए सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसमें कंट्रोलर बड़े आसानी से जनरेट कर सकते हैं। कंट्रोलर जनरेट करने के लिए सबसे पहले आप अपने ऑब्जेक्ट मोड में वापस आइए। यहाँ पे ऑब्जेक्ट मोड में वापस आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा जिसका नाम है जनरेट रिग। इसको मैं आपको दिखा देता हूँ, जनरेट रिग। इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे इसके कंट्रोलर को ऐड कर सकते हैं। लेकिन इस जनरेट रिग को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये काफी सारी एरर आ सकती हैं, जिनको वन बाय वन यहाँ पे डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहली जो एरर आपको आएगी इसमें मोस्टली लोगों को वो है इसकी नेक की वजह से। एडिट मोड में वापस चलते हैं। यहाँ पे मान लीजिए जो गर्दन की बोन है इसको मैं हल्का सा यहाँ पे डिसबैलेंस कर देता हूँ इस तरीके से, और अब मैं वापस से ऑब्जेक्ट मोड में जाऊंगा यहाँ पे, और अब मैं अगर जनरेट रिग पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे एक एरर मेरे पास में आ चुकी है और ये एरर मुझे बता रही है स्पाइन 004। तो ये बोन मुझे बता देगी किस बोन के लिए ये एरर मेरी आ रही है। तो सबसे पहले बोन को फाइंड करना है। तो बोन फाइंड करने का सिंपल तरीका मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। अपने रिग को सेलेक्ट कीजिए यहाँ पे और नेम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि कौन सी रिग है जिसका नाम हमारा स्पाइन 004 है। तो स्पाइन 004 मेरी यहाँ पे डिसबैलेंस हो गई थी, इस वजह से मेरी ये एरर आई थी। तो चलिए इसको वापस से सेट करते हैं। इसके लिए मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, एडिट मोड में जाऊंगा। अगर मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको पोजीशन में लाने की कोशिश करूंगा तो ये हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत करेगी। तो उसका सिंपल तरीका क्या है, आइए देख लेते हैं किस तरीके से हम इसको वापस से अपनी जगह पे लेके आएंगे। इसके लिए हम यहाँ पे थ्री डी कर्सर का इस्तेमाल करेंगे और अपनी जो सबसे पहले ये वाली जो बोन है इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो मेरी पुरानी बोन थी। अपना जो थ्री डी कर्सर है वो मैं यहाँ पे इसके ऊपर लेके आऊंगा। अभी जो मेरा थ्री डी कर्सर है वो सबसे नीचे पेंडिंग में पड़ा हुआ है और जैसे ही मैं कंट्रोल एस बटन दबाऊंगा ये मेरे पास ऑप्शन आ जाएंगे और यहाँ मुझे एक ऑप्शन मिलेगा कर्सर टू सेलेक्टेड। अगर आप कोई और वर्जन इस्तेमाल कर रहे हैं तो हो सकता है ये ऑप्शन आपका कोई दूसरी जगह पे हो, लेकिन जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे कर्सर टू सेलेक्टेड पे तो ये यहाँ पे इस तरीके से मेरा थ्री डी कर्सर अब बिल्कुल इसके बीचों बीच आ जाएगा। अब मुझे ये जो बोन है इसको सेलेक्ट करना है और सिंपली अपना दोबारा से कंट्रोल एस बटन दबाना है और सिलेक्शन टू कर्सर पे जब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो मेरी जो बोन है वो अब थ्री डी कर्सर पे इसको खींच के इस पे लेके आएगी। इस तरीके से मेरी जो बोन है वो वापस से अपनी पोजीशन पे आ चुकी है और ये जो थ्री डी कर्सर है इसको अपनी वापस से पोजीशन पे पहुंचाना है तो फिर से मैं शिफ्ट एस बटन दबाऊंगा और सारे ऑप्शन में यहाँ कर्सर टू वर्ल्ड ओरिजिन पे क्लिक करूंगा तो ये मेरा वापस से अपना वर्ल्ड पे चला जाएगा।
इस तरीके से मेरी जो बोन है वो यहाँ पे अब इस तरीके से सेट हो चुकी है और अब ये मेरा एरर को नहीं देगा। वापस से मैं अपने ऑब्जेक्ट मोड में आऊँगा। सबसे पहले मैं अपना जो नेम है उसको हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए। एरर को वापस से चेक करने के लिए मैं अपनी जो बोन है वो यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और वापस से यहाँ पे अपना कंट्रोलर रिग है उसको जनरेट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करूँगा। तो आप देखेंगे जो दूसरी मेरे पास में प्रॉब्लम आने वाली है वो ये आने वाली है, मेरी जो बोन है वो करेक्टली यहाँ पे सेट तो हो गई है और मेरा जो रिग है वो यहाँ पे जनरेट भी हो चुका है, लेकिन वो जो रिग है वो मेरा पुराना जो इसका साइज था उसके हिसाब से यहाँ पे दे रहा है। स्टार्टिंग में जैसे ही हमने यहाँ पे शिफ्ट ए बटन दबा के और जैसे ही मैंने यहाँ पे बेसिक पे क्लिक किया था तो हमारा जो स्टार्टिंग में इसका जो साइज था, एन बटन दबाएंगे तो यहाँ आइटम में आपको दिख जाएंगी, ये जो ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी है वो हमारी उसके हिसाब से इसको ले रहा है। तो सबसे पहले हमें ब्लेंडर को बताना पड़ेगा कि जो हमारी मेटा रिग है उसका जो ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी है वो हमने स्केल करके अब यहाँ पे चेंज कर दी है। तो ये जो चीज़ें हैं मैं इनको यहाँ फिलहाल के लिए मैं इनको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इसका सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले हमें इसको सेलेक्ट करना है, रिग को। सेलेक्ट करने के बाद हमें कंट्रोल ए बटन दबाना है और यहाँ हमें एक ऑप्शन मिलेगा ऑल ट्रांसफॉर्म। ऑल ट्रांसफॉर्म्स में जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो ये ब्लेंडर को बता देगा कि हमारा जो मेटा रिग है चेंज हो चुकी है, यानी स्केल करके हमने इसको बड़ा कर दिया है। और अब मैं इसको यहाँ पे अगर रीजनरेट करूंगा तो आप देखेंगे कि ये जो मेरा मेन रिग है वो मेरा पुराने वाले मेटा रिग के हिसाब से यहाँ पे बिल्कुल बनके उसी साइज में आ रहा है। इस तरीके से आप यहाँ पे अपना जो रिग है उसको यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं अपने कैरेक्टर के लिए बहुत ही आसानी से। अब इसमें आप देखेंगे कि मेरे पास में दो रिग यहाँ पे जनरेट हो गई हैं। एक रिग मेरी ये जो है ये मेटा रिग है और दूसरी जो है मेरी ये मेन रिग है Animation के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें मेटा रिग जो है इसको आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं या हाइड कर सकते हैं। आप इसको डिलीट ही कर देंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि एक टाइम पे हम एक ही रिग को कैरेक्टर के साथ में ज्वाइंट कर सकते हैं। इसको आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए, इसकी मुझे अब ज़रूरत नहीं है। अब जो मेरे पास में ये जो मेन रिग बन के आई है ये मेरे कैरेक्टर को यहाँ पे एनिमेट करेगी। सबसे पहले मुझे इसको कैरेक्टर से लिंक करना पड़ेगा। लिंक करना बहुत ही आसान है, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। पहले अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए, इसके बाद में अपना जो ये नीचे जो एरो दिख रहा है इसको आपको शिफ्ट के साथ में क्लिक करके सेलेक्ट करना है। ध्यान रहे कि ये मेरा हल्का सा ऑरेंज होना चाहिए। कंट्रोल पी बटन दबाना है और विद ऑटोमेटिक वेट्स पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये मेरा कैरेक्टर से लिंक हो जाएगा। नीचे वाला एरो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से मेरा जो कैरेक्टर है वो यहाँ पे इस तरीके से इस रिग के साथ में जा रहा है, तो मतलब ये इससे लिंक हो चुका है। अब मेरी जो शर्ट है वो यहाँ पे रह गई है, तो फिर से वही प्रोसीजर अप्लाई करेंगे। पहले ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद में जो मेरा यहाँ पे रिग है इसको शिफ्ट दबा के क्लिक करेंगे और फिर से वही कंट्रोल पी बटन दबा के विद ऑटोमेटिक वेट्स पे क्लिक करेंगे तो मेरी इस बार ये जो शर्ट है ये भी इसके साथ में यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी इस तरीके से।
कोई भी अगर छोटी मोटी चीज़ इसमें रह जाती है तो उसको आप वेट पेंट की मदद से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो कैरेक्टर है वो पूरी तरीके से अब यहाँ पे रिग्ड हो चुका है। आइए अब देख लेते हैं कि इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें यहाँ पे करनी है। सबसे पहले Animation के लिए आपको जाना है पोज मोड में और यहाँ पे अपनी जो रिग है इसको यहाँ पे डिटेल में समझना है कि ये किस तरीके से आपका काम करेगी। यहाँ पे आपको अलग-अलग तरह के यहाँ पे कंट्रोलर्स दिखाई देंगे जो अलग-अलग तरह के काम में यहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। और अगर मैं यहाँ पे एन बटन दबाऊंगा तो ये जो कंट्रोलर्स हैं इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो यहाँ पे मेरे पास में आ जाएगी। अगर मुझे ये हाइड करने हैं तो ये मैं यहाँ पे हाइड कर सकता हूँ। सिंपली मुझे इन पर टिक करना है और जो जो चीज़ मुझे यहाँ पे इसको नहीं चाहिए वो वो चीज़ मैं यहाँ पे इसको हाइड करके यहाँ पे हटा सकता हूँ इस तरीके से। आपने देखा किस तरीके से मैंने पूरी चीज़ें यहाँ पे हटा दी। और वापस से मैं इनको यहाँ पे ऑन कर देता हूँ फिलहाल। अब इसमें आप देख सकते हैं जो भी मैं यहाँ पे कंट्रोलर सेलेक्ट करूँगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं चेंज हो जाएंगी और यहाँ पे मैं इनको एडजस्ट कर सकता हूँ। कैसे करते हैं आइए देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये मेरा जो कंट्रोलर है वो बाजू मोड़ने के लिए है और इसकी मदद से मैं इसके हाथ को कहीं पे भी मोड़ सकता हूँ। जी बटन दबाऊंगा, इस तरीके से मैं इसके हाथ को यहाँ पे मूव कर सकता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल जेड दबा देता हूँ यहाँ पे। इसी तरीके से दूसरी तरफ का जो है इसके जो कंट्रोलर है इसकी मदद से मैं जी बटन दबा के इसको इस तरीके से यहाँ पे ऊपर नीचे जहाँ भी है उसको ले आ सकता हूँ। कंट्रोल जेड दबा देता हूँ। सबसे ऊपर की तरफ आपको ये जो दिख रहा है ये इसका सिर के लिए है। इसकी मदद से मैं इसके हेड को घुमा सकता हूँ। आर बटन की मदद से मैं इसको लेफ्ट टू राइट यहाँ पे घुमा सकता हूँ। आप देख सकते हैं इसकी जो आईब्रो है इस समय वो यहाँ पे काम नहीं कर रही है, तो उसको वेट पेंट से हम सेट करेंगे। कंट्रोल जेड बटन दबाऊंगा यहाँ पे। अगर मुझे इसकी जो गर्दन है वो घुमानी है तो इसको सेलेक्ट करना है, आर बटन दबाना है और जेड बटन दबाएंगे तो उससे ये मेरी गर्दन इसकी दोनों तरफ इस तरीके से मैं इसको घुमा सकता हूँ। तो इस तरीके से मैं अपने कैरेक्टर को यहाँ पे एनिमेट कर सकता हूँ। नीचे आपको पैरों के लिए रिग मिल जाएगी, इसको मैं सेलेक्ट करके जी बटन दबाऊंगा, इसको ऊपर नीचे कर सकता हूँ। अगर मुझे लेफ्ट टू राइट मूव करना है तो ये ब्लू कलर के जो आइकन है इसकी मदद से मैं इसको जी दबा के इधर की साइड यूं करके कर सकता हूँ। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्ट्रेच हो रहा है। जो भी मैंने चेंजेस इसमें किए हैं यहाँ पे वो चेंजेस अगर मुझको वापस से इसमें सेट करने हैं, सबसे पहले इसको ए बटन से पूरे को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद ऑल्ट आर बटन दबाऊंगा तो जितने भी मेरे यहाँ पे रोटेट हुए हैं वो यहाँ पे रोटेट का जो है वो चेंज हो जाएगा। और ऑल्ट जी बटन दबाऊंगा तो जी से मैंने जितनी भी की है वो मेरी पुरानी पोजीशन में आ जाएगी। एक चीज़ भी आपको यहाँ पे विशेष ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा और जी बटन दबाता हूँ तो ये यहाँ पे स्ट्रेच कर रहा है इस तरीके से। तो जहाँ पे भी आपको स्ट्रेचिंग की Animation चाहिए तो आप यहाँ पे स्ट्रेचिंग की Animation को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये स्ट्रेच ना करे तो उसके लिए आपको छोटी सी सेटिंग करनी है, इस पे यहाँ पे सेलेक्ट करना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी प्रॉपर्टी आ चुकी है। यहाँ पे जो वन है इसको हटा के आपको ज़ीरो कर देना है और अब ये मेरा स्ट्रेच करना यहाँ पे बंद कर देगा। तो मैं इसको सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, जी बटन दबाऊंगा तो आप देखेंगे मैं इसको कितना भी खींचूं यहाँ पे, अब ये मेरा इसकी बाजू को स्ट्रेच नहीं करेगा। कंट्रोल जेड बटन दबा देता हूँ यहाँ पे। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे इधर की बाजू है इसको अगर आप स्ट्रेच हटाना चाहते हैं तो स्ट्रेच हटाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे वन ज़ीरो कर देना है। और उसी तरीके से जो जो चीज़ें आप यहाँ पे स्ट्रेच से हटाना चाहते हैं, इसके पैर को हटाना चाहते हैं, इसको यहाँ पे वन से ज़ीरो कर दीजिए। अब मेरा जो पैर है ये यहाँ पे स्ट्रेच नहीं होगा और अच्छी तरीके से यहाँ पे काम करेगा। तो इस तरीके से जिस जिसका स्ट्रेच आप यहाँ पे हटाना चाहते हैं सिंपली आपको जाना है, उसको सेलेक्ट करना है, वापस से स्ट्रेच करना है तो इसको वन कर दीजिए यहाँ पे प्रॉपर्टी को, और ये मेरा ये यहाँ बाजू को दोबारा से स्ट्रेच करने लगेगा। जी बटन दबाऊंगा, इस तरीके से मेरा स्ट्रेच करेगा। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे ज़ीरो कर देता हूँ। ये वाला जो कंधे पे येलो कलर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ये मेरा बॉडी का मिडिल पार्ट है, उसको एनिमेट करेगा। अगर मैं इसमें आर बटन दबाऊंगा इस तरीके से इसको यहाँ पे मूव कर सकता हूँ। नीचे की तरफ आपको ये छोटा सा जो येलो कलर का दिख रहा है इसकी मदद से आप इसके हिप्स को यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं। अगर मैं आर बटन दबाऊंगा इस तरीके से ये इसके हिप्स को यहाँ पे इस तरीके से एनिमेट करेगा, इसके पैरों को भी उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये चेंज करेगा। तो इस तरीके से आप जहाँ जहाँ पे भी इसकी जो बॉडी है उसके सारे कंट्रोलर आपके पास मौजूद हैं और उसके हिसाब से आप इसको एनिमेट कर सकते हैं। Animation को अगर आपको पुरानी पोजीशन में लाना है तो ऑल्ट आर और ऑल्ट जी बटन दबाइए, उससे आपका जो है ये अपना पुरानी पोजीशन में आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे मेन प्रॉब्लम यहाँ पे एक छोटी सी ये आ रही है कि इसको अगर मैं यहाँ पे आर बटन दबा के इसको मूव करता हूँ तो आप देख सकते हैं इसकी जो आईब्रो है वो इसके साथ में अटैच नहीं है। तो सबसे पहले मैं इसकी जो आईब्रो है उनको वेट पेंट की मदद से यहाँ पे सेट कर सकता हूँ, या कोई भी ऐसा बॉडी पार्ट है जो यहाँ पे ऐसे रह जाता है उसको हम वेट पेंट की मदद से यहाँ पे सही कर सकते हैं। वो कैसे सही करेंगे आइए देख लेते हैं। इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ से ऑब्जेक्ट मोड में जाते हैं। इस वाली जो रिग है इसके साथ में थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम आ सकती है वेट पेंट के साथ में। एन बटन दबा के मैं ये वाली विंडो इधर से बंद कर देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इसमें वेट पेंट करने जाते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे एक अपना रिग जनरेट कर लीजिए बेसिक ह्यूमन का। ये हमारा जो एक नया मेटा रिग मैंने यहाँ पे जनरेट किया है, इसको आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको यहाँ पे इसको जनरेट कर लेना है अगर आपको वेट पेंट में अगर आपको जरूरत पड़ती है तो। अब ये मैंने क्यों किया है आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मुझे वेट पेंट यूज करना है तो मैं इसके ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे और इसमें वेट पेंट पे जाऊंगा, क्योंकि मेरा हेड जो है इसमें ये आईब्रो मौजूद है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब इस रिग के साथ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ सकती है कि मुझे इसमें पता नहीं है कि इसकी जो सिर है इसमें कौन सी बोन है वो यहाँ पे काम कर रही है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इसकी रिग है, अगर आप यहाँ पे जो इसकी रिग है इसको आप सेलेक्ट करेंगे और इसको नेम सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो इसके नेम है वो यहाँ पे डिफरेंट हो जाते हैं।
जबकि जो हमारी बेसिक रिग है, अगर मैं इसका नेम यहाँ पे ऑन करूंगा तो ये जो नाम है ये बिल्कुल इससे डिफरेंट आएंगे। इस वजह से मुझे कौन सी बोन इसके हेड में काम कर रही है उसके लिए मैं अपने इस मेटा रिग को यहाँ पे मैंने जनरेट किया है। इससे मुझे पता लग रहा है कि यहाँ पे जो मेरा हेड है इसमें स्पाइन 006 काम कर रहा है। तो सिंपली मुझे इसकी बॉडी में जाना है, यहाँ पे वेट पेंट में जाना है और अब मुझे स्पाइन 006 यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आपका ये जो एरो है यहाँ पे नहीं है तो कंट्रोल एफ बटन दबाइए, इस तरीके से आपका सर्च का ऑप्शन आ जाएगा। और हेड के लिए स्पाइन डॉट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स पे जैसे मैं सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकता हूँ। आपने देखा किस तरीके से इसने हेड पे सेलेक्ट करते ही मुझे बता दिया कि इसका जो रेड कलर होता ही समझ जाइए कि ये मेरा यहाँ पे ये बोन इसमें, तो ये वाली जो ऊपर वाली बोन है ये मेरी यहाँ पे इस्तेमाल हो रही है स्पाइन 006। अब मुझे ये जो आईब्रो है आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर में है। वेट पेंट में अगर आपको बेसिक क्लियर नहीं है तो आप एपिसोड नंबर 34 देखिए, वहां पे जाके आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी एरिया मेरा रेड है वो मेरा इस बोन से कनेक्टेड है और जो मेरा एरिया ब्लू है वो मेरा इससे डिस्कनेक्टेड है। अब यहाँ पे जो आईब्रो है वो मेरी डिस्कनेक्टेड है। अगर मैं इसका जो कलर है उसको भी रेड कर दूंगा तो ये भी मेरी सिर के साथ में अटैच हो जाएंगी। सिंपली आपको ये जो आइकन है इस पर क्लिक करना है, ऐड करना है तो आपको ऐड पे क्लिक करना है। अगर आपको यहाँ पे हटाना है यानी डिलीट करना है तो सब्सट्रैक्ट करना है। तो मैं ऐड करना चाहता हूँ तो मैं ऐड करने के लिए इसका कलर यहाँ से रेड कर दूंगा। इस पर क्लिक करके इस तरीके से अच्छी तरीके से आप यहाँ पे आईब्रो जो है उसको यहाँ पे रेड कर दीजिए। इसमें कहीं पे भी कोई भी कलर बचना नहीं चाहिए, वो पूरा यहाँ पे रेड हो जाना चाहिए। इस तरीके से मैंने ये अच्छी तरीके से चारों तरफ से रेड होने के बाद में आपका जो आईब्रो है ये ऑटोमेटिकली आपके सिर के साथ में अटैच हो जाएगा। अब मुझे यहाँ पे वापस ऑब्जेक्ट मोड में जाना है। तो इस तरीके से आप अपनी आईब्रो जो है उनको यहाँ पे इससे कनेक्ट कर सकते हैं। और ये जो आपका जो एक्स्ट्रा रिग जो आपने यहाँ पे किया था इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए। और ये जो मेरी रिग है इसका मैं नेम यहाँ से हटा देता हूँ ताकि ये मुझे क्लियरली दिखाई दे। अब मैं अगर इस रिग को यहाँ से क्लिक करके अलग जगह खींचूंगा तो आप देखेंगे इसकी जो आईब्रो है वो अब इसके साथ में कनेक्ट हो चुकी हैं और Animation के लिए अब ये परफेक्टली यहाँ पे तैयार हो चुकी है। तो ये था हमारा सिंपल बेसिक रिग जो हमने यहाँ पे कैरेक्टर में इस्तेमाल करके देखा और आपने देखा कितनी आसानी से हमने यहाँ पे इसको सेट कर दिया और अपने कैरेक्टर को अब हम यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारा दूसरा रिग है वो हमारा एडवांस लेवल का रिग है जिसका नाम है हमारा human meta rig. Human meta rig में हम फेस वगैरह ये सारे के सारे इसमें फीचर्स मौजूद रहते हैं, लेकिन एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि जब हम इस रिग का इस्तेमाल करेंगे तो इसका जो कैरेक्टर है वो भी हमें अलग टाइप से डिजाइन करना होता है। इसकी जो आंख है वो हमें अलग टाइप से बनानी होती है, इसका जो मुंह है वो हमें अलग टाइप से बनाना होता है और उसको किस तरीके से बनाते हैं ये हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हमने जो कैरेक्टर बनाया है उसको किस तरीके से हम पोज लाइब्रेरी में यहाँ ऐड करते हैं, किस तरीके से उसके अलग-अलग तरह के पोज बनाते हैं, किस तरीके से उसको एनिमेट करते हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अच्छी तरीके से इसको किस तरीके से यहाँ पे एनिमेट करने के लिए क्या-क्या सेटिंग्स करनी चाहिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
If you like this video, please like, share, and subscribe.